गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। स्वर कोकिला लता मंगेशकर के निधन से देश में शोक की लहर, प्रधानमंत्री से लेकर राष्ट्रपति ने दी श्रद्धांजलि। जी हां दोस्तों, स्वर कोकिला लता मंगेशकर के निधन से पूरा देश शोक में डूब गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उन्हें भावभीन श्रद्धांजलि दी। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि लता जी का निधन उनके और दुनिया भर के लाखों लोगों के लिए हृदय विदारक रहा है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, रविवार सुबह मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में उन्होंने आखिरी सांस ली। वो पिछले 28 दिनों से अस्पताल में भर्ती थी। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि मैं शब्दों से परे पीड़ा में हूं। दयालु और देखभाल करने वाली लता दीदी हमें छोड़कर चली गई। वह हमारे देश में एक खालीपन छोड़ गई है जिसे भरा नहीं जा सकता। आने वाली पीढ़ियां उन्हें भारतीय संस्कृति के एक दिग्गज के रूप में याद रखेंगी, जिनकी सुरीली आवाज में लोगों को मंत्रमुग्ध करने की अद्वितीय क्षमता थी। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि यह मेरा सम्मान है कि मुझे हमेशा लता दीदी से अपार स्नेह मिला। उनके साथ मेरी बातचीत अविस्मरणीय रहेगी। उनके परिवार से बात की और संवेदना व्यक्त की। वहीं दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने लिखा कि लता दीदी एक साधारण इंसान थी। उनकी दिव्य आवाज हमेशा के लिए शांत हो गई, लेकिन उनकी धुन अमर रहेगी, अनंत काल तक गूंजती रहेगी। उनके परिवार और प्रशंसकों के प्रति मेरी संवेदनाएं। दोस्तों, लता मंगेशकर के निधन पर देश में दो दिन का राष्ट्रीय शोक रखा गया है। इस दौरान तिरंगा झंडा थोड़ा झुका हुआ रहेगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, लता मंगेशकर के निधन पर शोक में टीम इंडिया, काली पट्टी बांधकर मैदान पर उतरे खिलाड़ी, मैच के दौरान तिरंगा आधा झुका रहा। जी हां दोस्तों, भारत और वेस्टइंडीज के बीच वनडे सीरीज का आगाज हो गया है। पहला मुकाबला अहमदाबाद में चल रहा था। दोस्तों, रविवार को एक दुखद भरी खबर भी आई कि स्वर कोकिला लता मंगेशकर का निधन हो गया। ऐसे में मैच शुरू होने से पहले पूरी भारतीय टीम ने लता मंगेशकर के निधन पर शोक जताया। पूरी टीम लता मंगेशकर के सम्मान में काले रंग का बैंड बांधकर उतरी है। वहीं मैच के दौरान राष्ट्रीय ध्वज भी आधा झुका रहा। उन्नीस सौ तिरासी में पहली बार भारतीय क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड कप जीता था। दुनिया की सबसे अमीर क्रिकेट बोर्ड बीसीसीआई के पास उस समय इनाम की देने के लिए पैसे नहीं थे। तब लता मंगेशकर ने प्रोग्राम कर खिलाड़ियों के लिए इनामी राशि जुटाई थी। यही नहीं, उन्होंने गाने के लिए बीसीसीआई से एक पैसा भी नहीं लिया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नाम लिए बिना अखिलेश यादव पर साधा निशाना, बोले अब आने लगी भगवान कृष्ण की याद।
जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने समाजवादी पार्टी को नकली समाजवादी करार देते हुए कहा कि जनता की आस्था से कोई सरोकार नहीं रखने वाले इन लोगों को भाजपा को अपार समर्थन मिलता देखकर अब सपने में भगवान कृष्ण की याद आने लगी है। प्रधानमंत्री मोदी ने मथुरा, बुलंदशहर और आगरा के विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों के भाजपा प्रत्याशियों के समर्थन में आयोजित जन चौपाल को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित करते हुए यह बात कही। इस दौरान प्रधानमंत्री ने सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव और उनकी पार्टी पर तीखे प्रहार किए और कहा कि चुनाव देखकर कृष्ण भक्ति का चोला ओढ़ने वाले लोग जब सरकार में थे तो वृंदावन, बरसाना, गोवर्धन और नंदगांव को भूल गए थे। आज भाजपा को अपार समर्थन देख इन लोगों को अब अपने सपने में भगवान कृष्ण की याद आने लगी है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, अखिलेश यादव ने हाल ही में कहा था कि भगवान कृष्ण रोजाना उनके सपने में आकर कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में सपा की सरकार बनने जा रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि जो पहले सरकार में थे उन्हें ना तो आप लोगों की आस्था से मतलब था और ना ही आपकी जरूरतों से। उनका सिर्फ एक ही एजेंडा रहा, उत्तर प्रदेश को लूटो। उन्हें बस सरकार बनाने से मतलब रहा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, ओमिक्रॉन के लिए नए बूस्टर डोज की नहीं है जरूरत, अध्ययन में हुआ बड़ा खुलासा। जी हां दोस्तों, कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट को लेकर रोजाना नए शोध प्रकाशित होते रहे हैं। एक अन्य शोध में दोस्तों अमेरिकी सरकार के शोधकर्ताओं ने कहा कि ओमिक्रॉन को लेकर बूस्टर डोज देने की आवश्यकता नहीं है। यह शोध बंदरों पर किया गया था। इसमें बंदरों को ओमिक्रॉन विशिष्ट बूस्टर डोज और मॉडर्ना कोविड नाइन्टीन बूस्टर डोज लगाया गया। दोनों परिणामों में कोई अधिक अंतर नहीं था। ऐसे में शोधकर्ताओं का कहना है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट के लिए एक नए बूस्टर की जरूरत नहीं है। हालांकि इस शोध की अभी समीक्षा की जानी बाकी है। दोस्तों, शोध में बंदरों को मॉडर्ना वैक्सीन के दोनों डोज लगाई गई थी। उन्हें 9 महीने बाद एक ट्रेडिशनल बूस्टर और एक ओमिक्रॉन को लेकर बनाई गई नई बूस्टर डोज लगाई गई। शोधकर्ताओं ने पाया कि दोनों बूस्टर सभी वेरिएंट के खिलाफ एंटीबॉडी प्रतिक्रियाओं को बेअसर करने में महत्वपूर्ण वृद्धि का उत्पादन करते हैं। शोध का सह नेतृत्व कर रहे National Institute of Allergy and Infectious Disease के वैक्सीन शोधकर्ता डैनियल कोक ने कहा कि यह बहुत अच्छी खबर है। इसका मतलब दोस्तों यह है कि ओमिक्रॉन के लिए आपको कोई नई वैक्सीन ढूंढने की जरूरत नहीं है। आप कोई भी ट्रेडिशनल वैक्सीन लगवा सकते हैं, वह भी बूस्टर डोज का काम करेगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पंजाब में कांग्रेस का मुख्यमंत्री चेहरा चरणजीत सिंह चन्नी होंगे। राहुल गांधी ने लुधियाना में किया ऐलान। लगातार दावा ठोक रहे नवजोत सिद्धू को लगा झटका। जी हां दोस्तों, पंजाब कांग्रेस पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए चरणजीत सिंह चन्नी को सीएम चेहरा घोषित कर दिया गया है। लुधियाना की दाखा रैली में राहुल गांधी ने इसकी घोषणा की। इससे लगातार सीएम चेहरे पर दावा ठोक रहे पंजाब कांग्रेस चीफ नवजोत सिंह सिद्धू को बड़ा झटका लगा है। अब सबकी नजर इस बात पर है कि सिद्धू इसके बाद क्या कहते हैं और कौन सा कदम उठाते हैं।
चन्नी के नाम की घोषणा करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि मैंने सीएम का चेहरा डिसाइड नहीं किया, मैंने पंजाब के लोगों से पूछा, कैंडिडेट और कार्यकर्ताओं, वर्किंग कमेटी के सदस्यों से पूछा। उन्होंने कहा कि पंजाब को खुद अपना नेता चुनना चाहिए, मैं सिर्फ ओपिनियन दे सकता हूं, लेकिन पंजाब का ओपिनियन ज्यादा जरूरी है। पंजाब ने कहा कि हमें गरीब घर का सीएम चाहिए जो भूख और गरीबी को समझे, पंजाब को ऐसे व्यक्ति की जरूरत है। राहुल ने कहा कि चरणजीत सिंह चन्नी गरीब घर के बेटे हैं, गरीबी को समझते हैं। जब वह सीएम बने तो उनके अंदर कोई अहंकार नहीं दिखा, वह जनता के बीच में जाते हैं। इसके बाद उन्होंने चरणजीत सिंह चन्नी के नाम की घोषणा कर दी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, इंडियन रेलवेज बड़ी खबर, रेलवे ने कैंसिल कर दी 750 से भी ज्यादा ट्रेनें। अगर आपने भी कराया है रिजर्वेशन तो जल्दी से लिस्ट देख लीजिए। जी हां दोस्तों, अगर आप ट्रेन से सफर करने का प्लान बना रहे हैं या फिर आपने रिजर्वेशन करवा रखा है तो रेलवे ने करीब 750 से ज्यादा ट्रेनों को कैंसिल कर दिया है। दोस्तों 6 फरवरी 2022 को रेलवे ने कई ट्रेनों को कैंसिल किया। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, कोरोना काल में रेलवे पहले भी कई ट्रेनों को कैंसिल करता रहा है। इसके अलावा ट्रेनों का संचालन इस समय सीमित संख्या में किया जा रहा है। रेलवे की ओर से हर दिन कैंसिल ट्रेनों की लिस्ट जारी की जाती है। अगर दोस्तों आपने भी रिजर्वेशन किया हुआ है या फिर आपका प्लान जाने का है तो उससे पहले आप कैंसिल ट्रेनों की लिस्ट जरूर हर रोज चेक कर लें, क्योंकि हर रोज कई सारी ट्रेनें कैंसिल की जा रही है रेलवे की ओर से। रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आप यह लिस्ट चेक कर सकते हैं। दोस्तों इंडियन रेलवे की ओर से हर दिन हजारों ट्रेनों का संचालन किया जाता है, वहीं कई ट्रेनों को कैंसिल भी किया जाता है। तो आप inquiry dot Indian railway dot G O V dot in नामक वेबसाइट पर जाकर सारी कैंसिल लिस्टों को देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अंडर 19 विश्व कप टीम विजेता के सम्मान के लिए समारोह आयोजित करेगा बीसीसीआई। जी हां दोस्तों, अंडर 19 विश्व कप का खिताब जीतने वाली भारतीय टीम को देश पहुंचने पर भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई अहमदाबाद में सम्मानित करेगा। रविवार को बीसीसीआई ने खिताब जीतने वाले टीम के प्रत्येक सदस्य को 40 लाख रुपए जबकि सहयोगी स्टाफ को 25 लाख रुपए नगद पुरस्कार देने की घोषणा की थी। दोस्तों शनिवार को फाइनल में इंग्लैंड पर जीत दर्ज करने के बाद गयाना में भारतीय दल ने भारतीय उच्चायुक्त से मुलाकात की। कैरेबिया में सफलता का जश्न मनाने का अधिक समय नहीं है और टीम रविवार शाम भारत की लंबी यात्रा के लिए रवाना हो गई। टीम एम्स्टर्डम और बेंगलुरु होते हुए अहमदाबाद पहुंचेगी। दोस्तों भारतीय सीनियर टीम भी अभी अहमदाबाद में वेस्टइंडीज के खिलाफ तीन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों की श्रृंखला खेल रही है। सीनियर टीम जैविक रूप से सुरक्षित माहौल में है और अभी यह नहीं पता कि अंडर 19 खिलाड़ियों को सीनियर क्रिकेटरों के साथ बात करने का मौका मिलेगा या नहीं। बीसीसीआई अधिकारी ने कहा कि लड़कों का कार्यक्रम काफी व्यस्त रहा और उन्हें आराम करने का बेहद कम समय मिला। भारत पहुंचने के बाद उन्हें आराम करने का कुछ मौका मिलेगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, ओवैसी पर हमले में बड़ा खुलासा। हमलावर सचिन और ओवैसी का प्रत्याशी आपस में दोस्त, वारदात की कहानी में है छह और झूठ। जी हां दोस्तों, एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी पर हुए हमले की परतें खुलनी चाहिए, लेकिन पुलिस परत पर परत चढ़ा रही है। घटनास्थल से सीसीटीवी फुटेज कुछ और बयां कर रहे हैं। ओवैसी अपने बयान और ट्वीट से कुछ और दास्ता बयां कर रहे हैं। वहीं 12 घंटे बाद पिलखुआ थाने में बनाई गई कहानी तो बिल्कुल ही अलग पिक्चर पेश करती है। दोस्तों, तीनों की कड़ियां जोड़ी जाए तो एक भी कड़ी किसी से जुड़ती नहीं दिख रही। सभी की बातें विरोधाभासी हो गई है। ओवैसी के ट्वीट में एक पिस्टल मौके पर गिरी दिखाई गई थी, जबकि पुलिस ने रिकॉर्ड में लिखा कि दोनों हमलावरों से पिस्टल बरामद की गई है। ऐसे में जब मामला कोर्ट में जाएगा तो संदेह का लाभ हमलावरों को मिलना तय है। फिलहाल इस संदेह का फायदा राजनीतिक दल उठाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की समझदार जनता सब समझ रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, टाटा सफारी हैरियर समेत कई कारों में मिल रही है साठ हजार रुपए की छूट। जी हां दोस्तों, टाटा मोटर्स ने पिछले कुछ महीनों में अपनी कारों की बिक्री में अच्छी सफलता हासिल की। इसी बिक्री को और भी बढ़ावा देने के लिए टाटा मॉडल के आधार पर साठ हजार रुपए तक की बड़ी छूट दे रही है। दोस्तों, टाटा सफारी जो कि अभी-अभी लॉन्च हुई है, टाटा सफारी ऑटोमेकर की एक पॉपुलर एसयूवी है। टाटा सफारी हैरियर की तरह एकमात्र डीजल वाहन है जिसमें ग्राहकों को मैनुअल या ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलता है। अभी सफारी 2021 मॉडल पर साठ हजार रुपए तक का ऑफर मिल रहा है। वहीं 2022 मॉडल पर केवल चालीस हजार रुपए तक के एक्सचेंज बेनिफिट दिए जा रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों टाटा टियागो की बात की जाए तो इसमें दस हजार से लेकर बीस हजार रुपए तक के एक्सचेंज बेनिफिट और लाभ मिल रहे हैं। दोस्तों टाटा टिगोर में पच्चीस हजार रुपए तक के ऑफर मिल रहे हैं। टाटा नेक्सॉन की बात करें तो यहां पर भी आपको पंद्रह हजार रुपए तक की छूट मिल रही है। टाटा अल्ट्रोज में दस हजार रुपए तक की छूट मिल रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, उत्तर प्रदेश 26 साल से धरना दे रहा यह शख्स मुख्यमंत्री के खिलाफ लड़ेगा चुनाव, बड़ा दिलचस्प है इतिहास। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव का आगाज हो चुका है। इसी बीच खबर यह है कि 26 साल से धरना दे रहे पूर्व टीचर विजय सिंह ने गोरखपुर से उत्तर प्रदेश से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ चुनाव लड़ने का फैसला किया है। उनका कहना है कि करहल में वो अखिलेश यादव का भी विरोध करेंगे। उनसठ साल के विजय सिंह ने कहा कि मैंने सरकारी जमीन को माफिया के चुंगल से छुड़ाने के लिए हर संभव कोशिश की। 2012 में मैं तत्कालीन मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से मिला, जिन्होंने जांच के लिए एक समिति का गठन किया था, लेकिन बाद में कुछ नहीं हुआ। जब योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बने तो मैंने उनसे संपर्क किया और उन्होंने मुझे निष्पक्ष जांच का आश्वासन दिया, जिनसे 2019 में अपनी रिपोर्ट में मेरे दावे की प्रामाणिकता की पुष्टि भी की। मैंने 30 बार लखनऊ का दौरा किया है, लेकिन कोई कार्यवाही नहीं हुई। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, उन्नीस सौ छियानवे में भूमाफियाओं ने छुड़ाना गांव में सार्वजनिक भूमि हड़प ली थी, जिससे विजय सिंह बेहद परेशान हो गए थे और उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी, जिसके बाद वो सार्वजनिक भूमि के अतिक्रमण के विरोध में मुजफ्फरनगर कलेक्ट्रेट में धरने पर बैठ गए। विजय सिंह ने कहा कि अब मैं जनता के पास जाऊंगा, उन्हें दिखाऊंगा कि इस प्रशासन ने मेरे साथ क्या किया।
26 साल कोई छोटा समय नहीं है। मैंने अपना जीवन एक उचित कारण के लिए दिया है। इसके बाद दोस्तों जाने अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आ रही है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। Crypto currency price update, bitcoin और इथेरियम समेत सभी प्रमुख क्रिप्टो करेंसी में आज रही तेजी। बिटकॉइन चौंसठ लाख रुपए से ज्यादा चढ़ा। जी हां दोस्तों, रविवार को प्रमुख क्रिप्टो करेंसी की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। बिटकॉइन शाम चार बजे दो प्रतिशत की बढ़त के साथ तैंतीस पॉइंट जीरो तीन लाख रुपए पर कारोबार कर रहा था। इस दौरान इसकी कीमत में चौंसठ हजार रुपए से ज्यादा की बढ़ोतरी हुई। इथेरियम की बात करें तो आज इसमें भी अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। दोस्तों इथेरियम भी बीते चौबीस घंटों में एक पॉइंट इकसठ प्रतिशत की तेजी देखी गई। यह तीन हजार आठ सौ एक रुपए से बढ़कर दो पॉइंट उनचालीस लाख रुपए पर पहुंच गई है। दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे पसंदीदा क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन की कीमत दस नवंबर को बावन लाख रुपए के पार पहुंच गई थी, लेकिन अब यह तैंतीस पॉइंट जीरो तीन लाख रुपए पर आ गई है, यानी कि अपने ऑल टाइम हाई से करीब छत्तीस प्रतिशत नीचे है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, India versus West Indies, Yuzvendra Chahal सोवा विकेट लेते ही अनिल कुंबले के एलिट क्लब में हुए शामिल, नौ गेंद पर किए तीन शिकार। जी हां दोस्तों, युजवेंद्र चहल ने खास रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। उनके वनडे में सौ विकेट पूरे हो गए हैं। इससे पहले भारतीय लेग स्पिनरों में सिर्फ अनिल कुंबले ही वनडे क्रिकेट में सौ से ज्यादा विकेट ले सके थे। दोस्तों अब चहल देश के दूसरे लेग स्पिनर बन गए हैं जिनके खाते में सौ से ज्यादा वनडे विकेट हैं। चहल ने पहले वनडे में यह कारनामा किया। उन्होंने सिर्फ नौ गेंद पर तीन विकेट लेकर वेस्टइंडीज को बैकफुट पर धकेल दिया। टीम ने सात विकेट उन्यासी रन पर ही झटक लिए। युजवेंद्र चहल ने अपने पहले ओवर की तीसरी गेंद पर निकोलस पूरन अट्ठारह को एलबीडब्ल्यू किया। इसके साथ उनके सौ विकेट पूरे हो गए। अगली गेंद पर उन्होंने कप्तान कायरन पोलार्ड को जीरो पर बोल्ड करके वेस्टइंडीज को बड़ा झटका दिया। दूसरी ओवर की पांचवी गेंद पर चहल ने शमराह ब्रुक्स को दस रन के स्कोर पर विकेटकीपर ऋषभ पंत के हाथों कैच कराया। इससे पहले साउथ अफ्रीका में चहल का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा था, लेकिन घर में उन्होंने पहले ही मैच में लय हासिल कर ली। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, भारत ने जीता अपना एक हजारवां वनडे, कप्तान रोहित शर्मा और चहल ने किया धमाकेदार प्रदर्शन। जी हां दोस्तों, टीम इंडिया ने वनडे सीरीज में शानदार आगाज किया है। भारत ने अपने पहले मैच में वेस्टइंडीज को छह विकेट से हराया। कप्तान रोहित शर्मा ने शानदार साठ रन बनाए, वहीं लेग स्पिनर युजवेंद्र चहल ने चार विकेट झटके। वेस्टइंडीज की पारी पहले खेलते हुए सिर्फ एक सौ छिहत्तर रन पर सिमट गई। जवाब में भारत ने लक्ष्य को अट्ठाईस ओवर में चार विकेट पर ही हासिल कर लिया। यह भारत का वनडे का एक मैच था, यानी कि टीम ने यह अहम मुकाबला भी जीत लिया। वनडे का नया कप्तान बनने के बाद यह रोहित शर्मा का पहला मैच था। उन्होंने भी अर्धशतक लगाकर आगाज किया। दोस्तों, लक्ष्य का पीछा करने उतरी भारतीय टीम को रोहित शर्मा और ईशान किशन ने अच्छी शुरुआत दिलाई। दोनों ने पहले विकेट के लिए तेरह पॉइंट एक ओवर में चौरासी रन जोड़े। रोहित शर्मा इक्यावन गेंद पर साठ रन बनाकर आउट हुए, दस चौकों और एक छक्का भी लगाया। इसके बाद उतरे विराट कोहली ने पहली दो गेंदों पर दो चौके लगाए, लेकिन वे पारी को आगे नहीं ले जा सके। वे आठ रन बनाकर अल्जारी जोसेफ की गेंद पर आउट हो गए। दोस्तों, युवा बल्लेबाज ईशान किशन ने पारी को आगे संभाला। उन्होंने छत्तीस गेंदों पर अट्ठाईस रन बनाए, दो चौके और एक छक्का भी जड़ा। वे बाएं हाथ के स्पिनर अकील हुसैन की गेंद पर आउट हो गए। इसके बाद ऋषभ पंत दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से रन आउट हुए। उन्होंने नौ गेंद पर ग्यारह रन बनाए। भारत का स्कोर चार विकेट पर एक सौ सोलह रन हो गया। ऐसे में मैच रोमांचक हो गया, लेकिन इसके बाद वेस्टइंडीज कोई भी विकेट झटकने में कामयाब नहीं हो पाया और भारत अट्ठाईस ओवर में इस अहम मुकाबले को जीत गया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, lic के ग्राहकों के लिए खुशखबरी, छूट के साथ लैप्स पॉलिसी को कर सकते हैं शुरू। जी हां दोस्तों, lic के ग्राहकों के लिए जरूरी खबर है। अगर आपकी भी कोई lic पॉलिसी लैप्स हो गई तो आपके पास 25 मार्च तक इसे शुरू करने का सुनहरा मौका है। भारतीय जीवन बीमा निगम 7 फरवरी से एक विशेष रिवाइवल अभियान शुरू कर रहा है। इसके तहत 7 फरवरी से 25 मार्च के बीच कभी भी आप अपनी बंद पड़ी पॉलिसी को शुरू करा सकते हैं। जी हां दोस्तों, सार्वजनिक क्षेत्र की इंश्योरेंस कंपनी lic अपने ग्राहकों के लिए जरूरी कदम उठाती रही है। ऐसे में अगर आपकी कोई पॉलिसी लैप्स हो गई है तो आप 7 फरवरी से लेकर 25 मार्च के बीच में इसे शुरू करवा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, रिलायंस जियो ने यूजर्स को दिया जोरदार झटका, बढ़ा दी इन कमाल के प्लान्स की कीमतें। जी हां दोस्तों, देश की number one telecom company Reliance Jio अपने यूजर्स को तरह तरह के आकर्षक प्लान्स ऑफर करती रही है। इनकी कीमत तो कम होती है, साथ ही इसमें आपको कई सारे कमाल के बेनिफिट्स भी मिलते हैं। लेकिन दोस्तों कंपनी पिछले कुछ समय से लगातार अपने प्लानों की कीमतों में इजाफा करती ही जा रही है। दोस्तों आपको याद होगा कि जियो एक प्रीपेड प्लान ऑफर करता है जिसमें यूजर्स को अट्ठाईस दिन के लिए हर दिन एक जीबी डेटा, किसी भी नेटवर्क पर अनलिमिटेड कॉलिंग और हर दिन के लिए सौ एसएमएस की सुविधा मिलती है। साथ ही सभी जियो ऐप्स का सब्सक्रिप्शन भी दिया जाता है। इस प्लान की कीमत एक सौ पचपन रुपए से बढ़ाकर अब एक सौ छियासी रुपए कर दी गई है। जी हां दोस्तों, जियो का एक प्रीपेड प्लान यूजर्स को अट्ठाईस दिन के लिए दो जीबी डाटा हर रोज देता था, जिसकी कीमत एक सौ छियासी रुपए थी। इसकी कीमत अब बढ़ाकर दो सौ बारह कर दी गई है। बात की जाए तीन सौ छत्तीस दिन की वैलिडिटी वाले प्लान की तो इसकी कीमत साढ़े सात सौ रुपए थी, जिसे बढ़ाकर नौ सौ रुपए कर दिया गया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर बढ़ने वाली है एप्पल फैंस के दिलों की धड़कनें। अगले महीने लॉन्च हो सकता है लेटेस्ट आईफोन। जी हां दोस्तों, दुनिया की सबसे बड़ी और लोकप्रिय स्मार्टफोन निर्माता कंपनी एप्पल हर साल अपने फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स के लिए नए मॉडल्स लॉन्च करती है। खबरों की माने तो एप्पल अपना next generation iPhone S E three दो अगले महीने यानी कि मार्च में लॉन्च करने वाली है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, एप्पल ने आधिकारिक तौर पर इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी है, लेकिन लीक्स के जरिए काफी बातें सामने आई है। ब्लूमबर्ग के हिसाब से एप्पल 8 मार्च 2022 को अपना लेटेस्ट आईफोन SE 3 2022 launch कर सकता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, एप्पल के इस आईफोन को काफी किफायती और अफोर्डेबल माना जाता है और इस साल ये स्मार्टफोन 5G सेवाओं के साथ आएगा। फिलहाल इस लेटेस्ट आईफोन की कीमत के बारे में कोई जानकारी नहीं है। एप्पल ने फिलहाल इस फोन को लेकर कुछ भी नहीं कहा है, न ही इसकी लॉन्चिंग डेट के बारे में कहा है, न ही इसके फीचर्स के बारे में। खबरों की माने तो आईफोन SE 3 2022 वही पुराने 4.7 इंच के डिस्प्ले फॉर्म फैक्टर के साथ आ सकता है और इसकी टच आईडी गोल हो सकती है। फेस आईडी का होना इस स्मार्टफोन के लिए एक बड़ा अपग्रेड होगा। अगर एप्पल अपने इस आईफोन की डिजाइन में बदलाव करता है तो यूजर्स को ज्यादा स्क्रीन साइज भी मिल सकती है। और दोस्तों, माना जा रहा है कि यह फोन एप्पल का सबसे सस्ता फोन भी होने वाला है, यानी कि हर व्यक्ति अब एप्पल का फोन खरीद सकेगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, न्यूयॉर्क में महात्मा गांधी की प्रतिमा से बदसलूकी। महात्मा गांधी की आदमकद प्रतिमा को तोड़ा, भारतीय दूतावास ने कार्यवाही की मांग की। जी हां दोस्तों, अमेरिका के न्यूयॉर्क में महात्मा गांधी की कांस्य प्रतिमा के साथ शरारती तत्वों ने तोड़फोड़ कर दी। मैनहट्टन इलाके में शनिवार को हुई घटना के बाद भारत के वाणिज्यिक दूतावास की तरफ से नाराजगी जाहिर की गई है। वहीं भारतीय अमेरिकी समुदाय ने भी घटना पर चिंता जताई। न्यूयॉर्क में भारत के वाणिज्य दूतावास के मुताबिक शनिवार तड़के कुछ अज्ञात लोगों ने प्रतिमा के साथ तोड़फोड़ की। बयान में कहा गया है कि वाणिज्यिक दूतावास प्रतिमा के साथ तोड़फोड़ की इस घटना की कड़े शब्दों में निंदा करता है। फिलहाल इस मामले को स्थानीय अधिकारियों और अमेरिकी विदेश विभाग के सामने तत्काल जांच के लिए उठाया गया है। अफसरों से इसके जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने की अपील की गई है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, 8 फुट ऊंची यह प्रतिमा Mahatma Gandhi memorial international foundation ने दान की थी। गांधी जी की 170वीं जयंती के अवसर पर 2 अक्टूबर 1986 को इसे स्थापित किया गया था। इस प्रतिमा को 2001 में हटाया गया और 2002 में संरक्षित कर दोबारा स्थापित किया गया। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों अब बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हां दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारतीय क्रिकेट टीम का सबसे सफलतम कप्तान किसे माना जाता है? जी हां दोस्तों, अगर आप जानते हैं इस सवाल का जवाब तो जल्दी से अपने कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुने जाते हैं लक्की विजेता के रूप में तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।